हलो फ्रेंड्स रेया फैसन में आपका स्वागत है यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए और गंटी के बटन को दबाना नहीं भूले ताकि मेरे हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल स प्रेंड्स आज की इस वीडियो में आपको हाल से काज और बटन लगाना बताऊंगी तो पहले आप यह मैंने पट्टी ले लिए काज के लिए इस पर आप मार्किंग कर लीजिए अपने बटन के साइज का काज बनाना आपको यह देखिए यह हमारी बटन है इसकी साइज क काज बनाना है तो आप इसको इस तरह से रख दीजिए और इसको मार्किंग कर लें लेकिन द्यान रहे अपने बटन से थोड़ा सा काज छोटा बनना चाहिए नहीं तो ज्यादा बड़ा बन गया तो बटन काज में से निकल जाता है इसलिए थोड़ा छोटा बनाना आपको यह हम इसको सीधा कर लेते हैं अब यह देखे इतना बड़ा बटन है इसमें काज हमें छोटा ही बनाना है यह देखे इतना सा काज हमें बनाना है तो अब हमें इसको इस तरह से फोल्ड करना है पटी को और केंची से आपको इसको कट लगाना है आपको कट बिलकुल सीधा लगाना है, तीरचा नहीं होना चीए, और ध्यान रहे, जदा कट नहीं लगाना, आपने यहे मार्किंग कर रहे की, उतना ही कट लगाना है, यह देखे हमने इसमें यह कट लगा दिया, अब आपको इसको किस तरह से सिलना है वो में आपको बताती ह अब हमें एक निडल लेनी है निडल थोड़ा सा लंबी लेंगे और पतली लेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा तो इसमें हमने अलग कलर का धागा लिया और अलग कलर का फेबरिक लिया ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे के हम कहां पे स्टिच कर रहे हैं धागे को हम डबल फोल्ड करेंगे आप निडल थेडर का भी यूज कर सकते हो धागा पिरोने में मैं आपको बताती हूं किस तरह से आपको निडल थेडर का यूज करना है यह देखिए ऐसे आपको पाज से पकड़ना है और इस तरह से गुसा देना हो सकता है डबल धागा आप सुई में नहीं निकाल सेके क्यूंकि इस सुई का होल बहुत पतला होता है अब आप इसको इस तरह से खींच लेजिए ये देखे एक सिरा आपको लंबा रखना और एक सिरा इसमें आपको छोटा रखना और एक सिरे पर आप इस तरह से गटान लगा दीजिए यह देखे ऐसे उंगली पर आपको लपेटना इसको और इसे ट्विस्ट करना है इस तरह से एक और गटान लगा लीजिए आप ताकि यह गटान कपड़े में से निकले नहीं एक लगाने से हो सकता हमारे कपड़े से निकल जाएं तो दो गटान कर लेते हैं हम इसमें यह देखे एक्स्ट्रा धागी को हम कट कर लेते हैं अब आपको इस तरह से लेना है इसको कपड़े को यह जो गटान लगए हमने यह उल्टी तरफ होने चाहिए इसलिए हम इस तरह से नीचे से डालेंगे जो कट लगा है उसके थोड़ी सी दूरी के आगे से अब हमें इस तरह से इसको गुसाना है इस धागे के बिलकुल पास से ऐसे और आपको इसी धागे को पकड़ना या लूप बनती जाएगी तो आप इस धागे को पकड़े इस धागे को नहीं पकड़े जो हमारे कपड़े के साथ अटेच हुआ है उसी धागे को इस तरह से यह देखे इस तरह से इसको इसे ऐसे लियाएंगे फिर इसके बिल्कुल पाज से लेना आपको इसी तरह से और यही इसी दागे को पकड़ना आपको ज्यादा बड़ा भी नहीं लेना और अपने को बराबर बराबर ही यहां पर कपड़ा लेना है तो ज्यादा अच्छा इसका काज बनेगा और यह बराबर बराबर दूरी पर ही आपको स्टीच करनी है देखिए ज्यादा दूर नहीं लेना जागा इस तरह से मैं आपको बताती हूं आपको ऐसे नहीं लेना इतनी दूरी ऐसे इस तरह से जाके नहीं लेना इल्कुल सेम दूरी पर ही आपको यह बनाते जाना जबी एकदम अच्छा काज बनेगा अब आपको जैसे यहां सीधा कट आ गया कट से थोड़ा से पहले एक दो स्टीच आपको ऐसे तीर्ची लेनी पड़ेगी इस तरह से ताकि इदर से यह तीर्चा बनेगा नहीं तो वह पूरा गोल बन जाएगा इसलिए आपको ऐसे लेना है जैसे आप इस तरह से इसको ट्विष्ट यह घटान लगाते हो इस तरह से इसमें तो आपको उसको बहुत ज़्यादा इस तरह से यहां पर इसे खीचना नहीं हलका सा आपको इस तरह से यहाँ पर यही हल्किसी यह किनारी बनती जाएगी भुग सुंदर लगेगी देखने में यह देखे इस तरह से बहुत ज़्यादा जोर से इस को इस दागे को पकड़के खींचना नहीं और बिल्कुल पास पास लेते जाना बराबर بराबर दुरिपे और ब डिजाइन बन रही लेकिन आप अपनी ड्रेस में सेम कलर का धागा यूज करें तो ये बहुत ही अच्छा लगेगा और बहुत सुन्दर लगेगा अब ये पूरा काज बन गया अब हमें इसको पका कर देंगे पीछे की साइट ले जाकर गठान लगा देंगे ये देखें हमारा काज बनकर कंप्लीट हो गया इसी तरह से आप भी काज बना सकते हो हो सकता है एक आज बार में अच्छा काज नहीं बने लेकिन जब आप प्रेक्टिस कर लोगे तो हो सकता है इससे भी अच्छा काज बना सकते हो अब हम बटन लगाएंगे बटन लगाने से पहले आप किस तरह से आपको मार्किंग करने है यह देखिए इस तरह से आप अपना काज को बिल्कुल इसी तरह से सीध में रख ले और सीधा से इस तरह से सीध सेंटर करते हुए यहां बीच में इसके एक छोटी से इसे चोक से आ यहां तक यह पट्टी है तो आपको यह बटन नहीं तो इधर रखना ज्यादा और नहीं इधर रखना इसको बिल्कुल पट्टी के सेंटर में रखना ऐसे थोड़ा मार्जन इदर भी रहना चाहिए थोड़ा मार्जन उदर भी रहना चाहिए इस तरह से आपको इसको बटन क को रखना और इसको रखते हुए ऐसे काज को इस तरह से बिल्कुल एक इस तरह से सेंटर में इसको बटन को रखे ऐसे मार्किंग भी कर सकते हो आप इस तरह से भी कर सकते हो मार्किंग करने के कितने ही तरीके होते हैं इसको रखते और इससे भी आप ऐसे मार्किंग कर सकते हो चोक से ऐसे निसान लगा सकते हो और अगर आपने काज बनाया और काज आपका बहुत बढ़ा बन गया तो आप उस काज को भी छोटा कर सकते हो जैसे यह सुई धागा पिरो के और पीछे की साइड जाके इदर से एक दो स्टिच लेके ऐसे गटान रगा दीजे बंद कर दीज इस तरह से डाल कर इस तरह से आप इसको गटान की तरह लगा कर इसको छोटा बना सकते हो तो फ्रेंड्स अब मैं आपको बटन लगाना बताती हूं इसको आपको बिल्कुल सेंटर में रखना है पट्टी के अब हम पीचे की साइड से इसको लगाएंगे कोई भी एक एक हो अगर आपको एकदम सीधे सीधे लगाना तो आप इस वोल में डाल देजी यह देखे इस तरह जिदर से हमने सुई निकाली उसमें नहीं डालेंगे फिर से दूसरे वाले में ही डालेंगे जिससे हमने सुरू किया पहले उसी में यह देखिए इस वोल से हमने सुई निकाली है लेकिन हमें इस वोल में से डालनी है वापिस बेक साइड से ही कट्यून हम ये निडल को इसी तरह से निकालते रहेंगे जब तक ये अच्छा पक्का नहीं हो जाए अगर आपने धागा चार फोल्ड में लिया है तो आपको चार बार में भी पक्का हो जाएगा चार बार में ही आपका बटन पका हो जाएगा इस तरह से और फ्रेंड्स अब यह मारा पक्का हो गया है दो होल में हमने पका कर लिया हम अब इस तीसरे होल से चोते होल की तरफ जाएंगे तो यह भी आपको पीछे से ही लेना है इस तरह से देखिए और अब हम इसमें डाल देंगे आप इसमें धागा चार लेर में लेंगे तो यह जल्दी से पका हो जाएगा बटन अगर आपने सिंगल ले लिया तो साथ आठ पार आप करोगे जब जाके यह पका होगा और ध्यान रखे कभी कभी हो सकता है इससे डालते हो तो उंगली में भी लग सकते है तो आप बहुत श हैड में इसको कटान लगाकर इसको पका कर देंगे इस तरह से थोड़ा सा आप कपडा ले लिजिए इसमें ऐसे और इस दागे को ले करके दो तिन पर इस तरह से लपेट दीजिए यह देखिए यह पका हो गया अब हम एक्स्ट्र दागे को काट लेंगे यह देखिए हमारा बटन लगकर कम्प्लीट होगे अब हमने जो काज बनाया देखते हैं उसके अंदर यह बटन फिक्स होता है या नहीं क्योंकि हमने इसी का साइज बनाया वो इसमें फिक्स हो जाएगा विसे यह देखिए यह देखिए यह मारा बटन से थोड़ा सा चोटा ही बनाया नहीं तो यह लिऊज हो जाता है देरे देरे जैसे जैसे हम बन करते जाते हैं वो देरे देरे लिऊज होता जाता है तो थोड़ा सा छोटा काज भी इसमें चल जाता है तो आप अपने बटन से थोड़ा सा छोटा ही काज बनाए और आप इसे छोटा जैसे आपके बड़ा बन गया तो आपको मैंने बताया था इसी को मैं आप करके बताती हूँ इस तरह से आप छोटा कर सकते हो दागे के एक सिरे में गटान लगा दिया लंबे सिरे में आपको इसको कैसे छोटा करना है यह देखिए यह बेग साइड में आपको इस तरह से करना है छोटा यहां से इसे फुई गजारनी है इस तरह से ये दागे का ये वाला सीरा लेना आपको कपड़े के पास वाला सीरा और इस तरह से डाल देना ये देखे ऐसे आप इसको छोटा कर सकते हो ओल को मैंने मसीन से भी बटन लगाने के वीडियो बना रखे हैं एक बिना फुट लगा कर बटन बनाने का दोनों ही तरीके से मैंने बना रखा है आप स्क्रिन पर देखे लिंक पर जाकर देख सकते हो इस तरह आप भी हाज से काज बटन बना सकते हो और ये बनाना बहुत ही आसान है फ्रेंड्स आप मेरी वीडियो को जरूर लाइक और शेर करें थेंक्स प्रेंड्स आप मेरी आसान है